सभी गुरुवर को प्रणाम, स्वागत है आप सभी का guruvar classes में। आज हम चर्चा करने वाले हैं evs pedagogy की या पर्यावरण शिक्षा शास्त्र की, पर्यावरण शिक्षण की, कि पर्यावरण शिक्षण किस प्रकार से किया जाए। ये जो है CTET pedagogy में पंद्रह नंबर का टॉपिक है, तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। उस लेक्चर सीरीज की पहली वीडियो है। सबसे पहले तो हम पाठ्यक्रम की चर्चा करते हैं, तो हम पाठ्यचर्या करेंगे कि पाठ्यक्रम किस प्रकार से डिवाइड किया गया है ईवीएस का। और ये जो है ये आपकी पेडागोजी में भी आते हैं, इससे क्वेश्चन थीम से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए इन्हें भी देखना। साथ ही साथ आप एनसीईआरटी तो पढ़ ही रहे होंगे, तीन चार पाँच की ईवीएस की किताब नहीं पढ़ रहे हो तो आसपास नाम से आती है, उस किताब को देख लेना, खरीद लेना, उसे पढ़ लेना। बाकी मैं भी उसके नोट्स उपलब्ध करा ही दूंगा। तो बात शुरू करते हैं, ईवीएस स्टार्ट कहाँ से हुआ था। तो ईवीएस जो स्टार्ट हुआ था ना वो 1975 में। एन, अच्छा, एनसीएफ क्या है? एनसीएफ एक रिपोर्ट है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क। एनसीएफ एक रिपोर्ट है, इसकी रिपोर्ट आती रहती है। 1975 में आई थी, 2000 में आई थी, 2005 में आई थी। जो लेटेस्ट है वो 2005 वाली है। एनसीएफ 2005 जो है वो रिपोर्ट लेटेस्ट है। उससे पहले 2000 में भी आ चुकी है, उन्नीस सौ पचहत्तर में भी आ चुकी है। इसके साथ साथ जो शिक्षा नीतियाँ बनती हैं, जैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी है, उन्नीस सौ अड़सठ है, पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ है, उन्नीस सौ छियासी है जो बहुत ज़्यादा फेमस है। उसके बाद उन्नीस सौ बयानवे में कार्यान्वयन वाली नीति आई थी। तो ये सब नीतियाँ ना बनती रहती हैं, तो इनसे ना क्वेश्चंस आ जाते हैं कई बार। तो इसलिए मैं थोड़ा सा इतिहास ले लिया है ईवीएस का कि ईवीएस कब शुरू हुआ था। तो ईवीएस शुरू हुआ था 1975 में, जब एनसीएफ की रिपोर्ट आई थी, दस वर्षीय स्कूल पाठ्यचर्या एक रूपरेखा, इस शीर्षक से आई थी। शीर्षक क्या था? दस वर्षीय स्कूल पाठ्यचर्या एक रूपरेखा। तो इसमें इन्होंने एक संकल्पना की थी, इन्होंने कही थी कि बच्चों को ना कक्षा तीन से पाँच तक के जो बच्चे हैं उन्हें आप ईवीएस पढ़ाना शुरू कीजिए, ईवीएस पढ़ाइए। उसमें भी ईवीएस के इन्होंने दो पार्ट बताए कि ईवीएस में पढ़ाना क्या है। अच्छा, ईवीएस से मतलब क्या है, पर्यावरण अध्ययन से मतलब क्या है, मतलब हमारे पर्यावरण मतलब परि प्लस आवरण मतलब चारों ओर का आवरण, मतलब पर्यावरण अध्ययन में होता क्या है कि हमारे चारों ओर के आवरण का ही अध्ययन किया जाता है, चारों ओर के वातावरण का अध्ययन किया जाता है। तो वो दो तरीके से कर सकते हैं आप, तो एक सामाजिक रूप से अध्ययन कर सकते हैं, एक वैज्ञानिक रूप से अध्ययन कर सकते हैं। तो इसलिए इन्होंने ईवीएस को दो पार्ट में बांटा था। इन्होंने बोला था कि ईवीएस की कक्षा तीन, चार और पाँच में दो दो किताबें लगवा दो, EVS part one, EVS part two. Part one सामाजिक अध्ययन, पार्ट टू सामान्य विज्ञान, दोनों अलग अलग सब्जेक्ट हैं। तो इसलिए इन्होंने ये सुझाव दिया था तीन से कक्षा तीन से कक्षा पाँच के लिए। तो कब शुरुआत हुई ईवीएस की? एनसीएफ 1975 से। अच्छा, उसके बाद 2000 में आया, 25 साल बाद 2000 में आया एनसीएफ का दूसरा दस्तावेज। उसमें इन्होंने कही कि भाई देखो ईवीएस का पाठ्यक्रम ना तुम एकीकृत कर दो, दो दो किताब मत रखो, छोटे बच्चे हैं थोड़े, आप इसका पाठ्यक्रम एकीकृत एकीकृत कर दो। तो ये बात की थी एनसीएफ 2000 ने। फिर अच्छा, एनसीएफ जो 2005 आया उसने इस बात को आगे बढ़ाया। उसने कि आप जो ईवीएस का पाठ्यक्रम है बिल्कुल एकीकृत कर दो, आप उसमें विज्ञान का शिक्षण दो, सामाजिक विज्ञान का शिक्षण दो, साथ ही साथ पर्यावरण शिक्षा भी दो। मतलब ईवीएस में पहले क्या था, सामान्य विज्ञान और सामाजिक अध्ययन, उसके बाद पर्यावरण शिक्षा, पर्यावरण के स्पेशल के लिए, मतलब आप जागरूकता फैलाओ जो पर्यावरण वगैरह के लिए, उस शिक्षा को और जोड़ते हुए एनसीएफ ने ईवीएस के एकीकृत करने की बात आगे बढ़ाई थी। तो ये तो बात हो गई ईवीएस की। आज हम पूरा सिलेबस की चर्चा करेंगे, इसका पाठ्यचर्या की चर्चा करेंगे और जिसकी विधियां हैं, शिक्षण विधियां, वो चर्चा करेंगे फिर कभी। तो इसलिए guruvar classes के साथ बने रहना।
तो शिक्षण उद्देश्य क्या है ईवीएस के, मतलब आपने ईवीएस स्टार्ट तो कर दिया, आप क्या चाहते हैं ईवीएस पढ़ाकर क्या करना चाहते हैं? जैसे गणित पढ़ाकर गणितीकरण करना चाहते हैं, hindi bhasha पढ़ाकर उसका सक्षम बनाना चाहते हैं ताकि वो हिंदी सीख सके, सही से अपना प्रयोग कर सके। इंग्लिश भाषा पढ़ाकर क्या क्या मतलब कि क्या चाहते हैं आप कि आपको दूसरी उसकी दूसरी लैंग्वेज भी आ जाए, इंटरनेशनल कम्युनिकेशन करने लगे वो, अगर उसे जरूरत पड़े तो कम कर ले, और साथ ही साथ इंग्लिश में अपने आचार विचार व्यक्त कर सके, इंग्लिश में सोचना शुरू कर दे। तो ऐसे ही ईवीएस के क्या उद्देश्य हैं, ईवीएस शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं? तो ईवीएस शिक्षण के उद्देश्य थे नंबर एक बात, प्रकृति, समाज और संस्कृति में संबंध समझ सके, मतलब वो समझ सके कि प्रकृति का क्या मतलब है, प्रकृति हमारी किस प्रकार से हेल्प कर रही है, या हमारे जीवन में प्रकृति का क्या योगदान है, समाज का क्या योगदान है, संस्कृति का क्या योगदान है, उसके बारे में समझ सके। उसके बारे में समझ उत्पन्न करना ही ईवीएस पढ़ाने का उद्देश्य है। बच्चों की आप ईवीएस की किताब देखो तो आप में ये चीज़ें दिखेंगी कि वो अपने माता पिता से, दादा दादी से वो जानकारी लेते हैं, क्या उद्देश्य है, ताकि उनके बीच का जो इंटरेक्शन है वो बढ़ जाए, मतलब वो उनका संबंध जो है वो बेहतर हो जाए, वो संबंधों को समझे। विस्तृत परिवार की चर्चा की गई है, लघु परिवार की चर्चा की गई है, उसमें उसमें चर्चा की, यहाँ तक कि जो आपके पास पड़ोस के काम करने वाले लोग हैं उनकी भी चर्चा की गई है। क्यों चर्चा की गई है? क्योंकि इस शिक्षण का उद्देश्य ये है कि प्रकृति, समाज और संस्कृति में संबंध समझ सके बालक। दूसरा क्या उद्देश्य है? अवलोकन क्षमता उसमें उत्पन्न हो जाए। उसमें कई बार ऐसे चित्र दिए हुए हैं कि इस चित्र में ये ढूंढो, या इस चित्र में ये क्या है, या ये मेरा चित्र है, ये मेरे परिवार का चित्र है। ये चित्र दिखाकर क्या क्या दिखाना चाह रहा है एनसीईआरटी, क्या दिखाना चाह रही है, उस बच्चे में उत्पन्न करना चाह रही है अवलोकन क्षमता, कि बच्चा चित्र को देखकर चित्र को देखकर चित्र समझ उत्पन्न करना चाहती है कि चित्र को देखकर कितना वो नॉलेज ले सकता है, अवलोकन करके कितना सीख सकता है। उसमें ऐसे क्रियाकलाप भी कुछ जुड़े हुए हैं, जैसे आप पत्ती लेके आओ, पत्ती का निरीक्षण करो, तो उससे क्या होगा, आप में अवलोकन क्षमता या बालक में अवलोकन क्षमता का उत्पन्न होगा। तो इसलिए ईवीएस का उद्देश्य क्या है, अवलोकन क्षमता उत्पन्न करना या चित्र समझ उत्पन्न करना। तीसरा, संज्ञानात्मक क्षमता। मेन रूप से सबका मतलब यही होता है कि आपका कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो, आपका मेंटल लेवल डेवलप हो जाए। तो संपूर्ण रूप से तो ये कह सकते हैं आपके संज्ञानात्मक विकास ही किसी भी गणित का उद्देश्य हो, चाहे गणितीकरण करना संज्ञानात्मक विकास, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश की बात करो तो अमूर्त विचारों को सोचने की क्षमता एक साधन के रूप में लेना इंग्लिश को, तो वो भी संज्ञानात्मक विकास हो गया। हिंदी की बात करो तब भी वही है, तो बचा ही क्या, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, मैथ का भी मैंने बता ही दिया, ईवीएस और बाकी सीडीपी तो है ही। तो सबसे ज़्यादा मेन उद्देश्य क्या होता है कि आपके कॉग्निटिव का डेवलपमेंट, तो संज्ञानात्मक क्षमता का विकास भी होना, मतलब आप समझ सकें कि किस चीज़ का क्या यूज है और क्या चीज़ हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। और एक बात और, जिज्ञासा उत्पन्न करना। ईवीएस का सिलेबस इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि बच्चे में जिज्ञासा उत्पन्न हो, उसे प्रश्न जो है वो खुले अंत वाले प्रश्न पूछे गए हैं। अच्छा, प्रश्न दो प्रकार के होते हैं, चलो मैं इसे बाद में समझाता अभी समझा देता हूँ। सवाल जो है वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है बंद प्रश्न, एक होता है खुले प्रश्न। खुला प्रश्न, बंद प्रश्न और खुला प्रश्न, दो प्रकार के प्रश्न होते हैं, सवाल होते हैं। इसका मतलब क्या है? बंद प्रश्न का मतलब है जिसका एक आ, मतलब वस्तुनिष्ठ उत्तर हो, आपसे अगर पूछा जाए कि भारत कब आजाद, कब आज़ाद हुआ, तो उसका वस्तुनिष्ठ उत्तर है 15 अगस्त 1947। वस्तुनिष्ठ उत्तर है, वस्तुनिष्ठ मतलब केवल वही उत्तर है। 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। अच्छा, ये हो गया बंद अंत वाला प्रश्न। खुला अंत वाला प्रश्न कैसा हुआ, भारत कैसे आज़ाद हुआ। अब ये आपकी थिंकिंग अलग है, मेरी थिंकिंग अलग है। आप कहोगे गांधी जी ने कराया, मैं कहूँगा भगत सिंह ने कराया, कोई और कुछ कहेगा। तो ये जो बात है, ये कोई कहेगा कि अंग्रेजों ने कर दिया, तुमसे ना होता। अब ऐसी ही जो बातें हैं ना, तो ये चर्चा के जो विषय बन जाते हैं ना, जिनका जो प्रश्न का उत्तर है उसका एक वस्तुनिष्ठ उत्तर नहीं होता, आप उसका कुछ भी उत्तर दे सकते हैं अपने संज्ञान के आधार पर, या उसके उत्तर कई उत्तर सही हो जाते हैं, तो वो उसे कहते हैं हम खुला अंत वाला प्रश्न या खुला प्रश्न। तो आप ये आ जाता है कई बार पेडागोजी में खुला अंत वाला प्रश्न या बंद अंत वाला प्रश्न, तो मैंने आपको बता दिया। तो सी इसमें जो है ईवीएस में खुले अंत वाले प्रश्न ज़्यादा पूछे गए हैं। ज़्यादातर चर्चा की गई है कि वो अपने एनवायरनमेंट से सीखे, मतलब ज्ञान वो चाहते तो कुछ बातें ज़्यादा पाठ्यपुस्तक में बता देते, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया है। पाठ्यपुस्तक को बस एक जरिया रखा है प्रेरित करने का, खुले अंत वाले प्रश्न उठें ताकि बच्चे के दिमाग में जिज्ञासा उसके दिमाग में उठे, ऐसी इसमें व्यवस्था की गई है। चौथा, पर्यावरण मुद्दों की समझ बने, मतलब आप जब जब आप पानी की बात करेंगे, जब आप भोजन की बात करेंगे, तो आपकी वेस्टेज रोकने की भी बात करेंगे। मतलब पानी का जो वेस्टेज हो जाता है या पानी जो खराब हो रहा है, दूषित हो रहा है, तो उसके बारे में भी उसके मन में चेतना उत्पन्न करने की कोशिश की गई है पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति। रचनात्मकता का विकास हो, मतलब आप पर्यावरणीय मुद्दों के पर आप चर्चा कर रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि भाई आप एक पोस्टर बना के लाना है बच्चों को, या बच्चे ग्रुप में डिवाइड हो जाएं और एक एक पोस्टर बना के लाएं, तो इससे क्या होगा, बच्चे में रचनात्मक क्षमता उत्पन्न होगी। तो इसका पाठ्यचर्या इस प्रकार से बनाई गई है कि बच्चों में रचनात्मक क्षमता उत्पन्न हो। छठा, लिंग संबंधी मुद्दे या न्याय मूल्यों के प्रति जो उसमें भावना आए, मतलब वो समझ सके, क्योंकि लिंग संबंधी जैसा हमारे समाज के मुद्दे हैं, स्त्री को अब भी उतना स्थान नहीं मिला है जितना मिलना चाहिए था, या स्त्री पुरुष में समानता नहीं समझी जाती है, तो ये जो लिंग संबंधी मुद्दे हैं इसके इसके लिए भी जागरूकता उत्पन्न करने के लिए है कि कोशिश की जाती है कि लड़की है तो टाइम से घर आए, लड़का है तो कभी भी आ सकता है, रात में कभी भी आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इन इन चीज़ों के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना, क्योंकि ऐसा होता है अभी जो ये बच्चे हैं ना, ये कल भारत का भविष्य बनेंगे, तो बच्चों में ही ये डालने की कोशिश की जा रही है, ऐसा उनका मेंटल लेवल ही 3 4 5 से स्टार्ट करके ऐसा करने की कोशिश की जा रही है जो आके सभ्य सभ्य समाज बन सके, या कम से कम वो तो समझ सकें। अब जब बच्चों को स्टार्टिंग से सिखाओगे ना आप ये चीज़ें कि कोई भेदभाव नहीं करना होता है, सब बराबर है, तो उसके दिमाग में या न्याय सबको मिलना चाहिए, या उसके सहानुभूति डालोगे, सिंपैथी डालोगे उसके दिमाग में, तो वो आगे चलकर समाज अच्छा होता चला जाता है, राष्ट्र अच्छा होता चला जाता है। तो इसलिए लिंग संबंधी मुद्दे भी इसकी जो शिक्षण उद्देश्य में रखे गए हैं ईवीएस के, साथ ही साथ मानव गरिमा और मानव अधिकारों की भी बात की गई है। तो ये तो हो गया शिक्षण उद्देश्य कि ईवीएस पढ़ाने के उद्देश्य क्या है, मतलब अधिकतर जो है नैतिक नैतिक कर्तव्य ज़्यादा दिखेंगे, कक्षा 3 4 5 की बात है, 5 में तो फिर भी सामाजिक कर्तव्य आ जाते हैं, पर नैतिक कर्तव्य या कहना चाहिए ये जो बच्चे में मानव मूल्य हैं उनके विकास की बात ज़्यादा होती है, संबंध समाज की बात होती है, और अवलोकन चित्र समाज की बात की जाती है कि उसमें थोड़ी सी डेवलपमेंट हो जाए।
तो ये बात हो गई शिक्षण उद्देश्य की। अच्छा, अब इसकी विषय किस प्रकार से बांटा गया है ईवीएस का, विषय विभाजन और उप विषय। तो देखो विषय विभाजन मेन रूप से तो दो ही था, जो बाद में 2000 ने कही थी कि एक कर दो और 2005 ने एक करके दिखा दिया था। एक बहुत बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने एक करने की कोशिश की है, उसके बाद मैं चर्चा करूंगा। इन्होंने देखो दो विषय थे, सामाजिक विज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान। तो सामाजिक विज्ञान में क्या था, कई विषय आते हैं, इतिहास आता है, भूगोल आता है। अच्छा, इतिहास अलग चीज़ है और भूगोल अलग चीज़ है, इतिहास अलग चीज़ है, भूगोल अलग चीज़ है, राजनीतिक अलग चीज़ है, अर्थशास्त्र अलग चीज़ है, राजनीति विज्ञान अलग चीज़ है, अर्थशास्त्र अलग चीज़ है, चार चीज़ अलग है। सामाजिक विज्ञान अलग है, सामान्य विज्ञान अलग है, रसायन अलग है, भौतिकी अलग है, जीव विज्ञान अलग है। जीव विज्ञान की भी दो फाके हो रखी है, जूलॉजी अलग है, बॉटनी अलग है। ऐसी भौतिकी की भी बहुत सारी फाके हैं, रसायन विज्ञान की भी। तो हुआ ये कि इतने सारे सब्जेक्ट थे, अब इन सबको तुम्हें सामान्य विज्ञान, सामान्य सामाजिक अध्ययन को पढ़ाना था कक्षा तीन चार पाँच के बच्चों को। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ना छोटा सा टॉपिक ले लिया। जैसे मान लो उन्होंने ले लिया, उन्होंने भोजन ले लिया, मान लो एक प्रकार से भोजन भोजन के बारे में बात करने लगे, तो भोजन के इतिहास की बात करेंगे, भोजन के भूगोल की बात करेंगे, कैसी परिस्थितियां हैं जिसमें भोजन बनता है या कैसी मृदा के प्रकार है। अर्थशास्त्र की बात करेंगे कि भोजन से कुछ लोग होते हैं जिन्हें हेल्प मिलती है, मतलब जो जो जिनका काम ही होता है भोजन बेच के पैसे कमाना, मतलब फसल बेच के पैसे कमाना, किसानों की बात करने लगे। वो रसायन की बात करने लगे कि नाइट्रोजन जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है पौधों के लिए, या उर्वरक की बात करने लगे, भौतिकी की बात करने लगे। मान लो कोई भी अगर ऐसा टॉपिक आ गया, भोजन की आप बात कर रहे हैं कि इससे ट्रांसपोर्टेशन करने लगे आप भोजन का तो कैसे करेंगे, या ऐसी प्रकार से, मतलब कोई इन्होंने एक छोटे छोटे ना इन सारे विषयों का विभाजन करके, विभाजन विभाजित तो हैं ही ऑलरेडी विषय सब अलग अलग हैं, इन सबको एक एक टॉपिक लिया गया है जिसे हम कहते हैं थीम या विषय, उपविषय। उपविषय एक थीम बना दी गई है, एक थीम बना दी गई है, एक उपविषय बना दिया गया है जिसमें सारी चीज़ें जोड़ने की कोशिश की गई है। मतलब कुछ ऐसे टॉपिक जो सब में कॉमन होते हैं। मतलब आप मानव की बात करोगे अगर, तो मानव मानव की बात करोगे तो मानव जो है चलता फिरता भी है, मतलब फिजिक्स भी देखता है, उसके साथ उसका इतिहास भी है, भूगोल भी है, रसायन भी है मानव के अंदर, और मानव के अंदर जीव विज्ञान भी है, बॉटनी भी है, केमिस्ट्री भी काम करती है, फिजिक्स भी काम करता है, और क्या कहते हैं बायोलॉजी भी काम करती है। तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब इन्होंने यही कोशिश की है कि इन सब विषयों को हल्का हल्का टच करते हुए, मतलब मेन मेन जो बच्चा कक्षा तीन चार पाँच के बच्चों को जानना जरूरी है, उन सबको टच करते हुए और एक थीम में बांट दिया है। ये बहुत मेहनत का काम है। उसके बाद इन्होंने थीम को भी डिवाइड किया है तीन पार्टों में। मतलब अगर उन्होंने भोजन लिया है तो भोजन भी कक्षा तीन के लिए कुछ और है, कक्षा चार के लिए कुछ और है, और कक्षा पाँच के लिए कुछ और है भोजन की थीम में। मतलब पढ़ा आप भोजन ही रहे हैं, पर भोजन में तीन में अलग पढ़ाएंगे, चार में अलग पढ़ाएंगे, पाँच में अलग पढ़ाएंगे। अच्छा, आप शुरू करेंगे, इनका जो इन्होंने थीम्स बनाई है, इनकी थीम्स की चर्चा कर लेते हैं। इन्होंने थीम बनाई है, पहली थीम है परिवार और दोस्त। तो इसमें इन्होंने चार टॉपिक रखे हैं, सब टॉपिक। रिश्ते की बात करते हैं, काम और दोस्त की बात करते हैं, पशु की बात करते हैं, पौधे की बात करते हैं। अच्छा, इन्होंने पशु और पौधे जो हैं ये परिवार और दोस्त के अंतर्गत जानबूझ के रखे हैं।
ये क्यों रखे हैं? ताकि आप जो है पशुओं से या पौधों से थोड़ा सा आपका संबंध बन जाए, बच्चों का संबंध बन जाए, मतलब अपनापन का भाव आ जाए, पर्यावरण के प्रति उनमें चेतना उत्पन्न हो। तो इसलिए परिवार और दोस्त के अंतर्गत रखे गए हैं रिश्ते, काम और दो, काम और खेल, और पशु और पौधे, ये सारे जो है परिवार और दोस्त के अंतर्गत रखे गए हैं। दूसरी थीम बनाई है भोजन, तीसरी आवास, चौथी पानी, पांचवी यात्रा और छठी चीज़ों को हम कैसे बनाते हैं। इसमें हमने कोशिश की है कि जो छोटे काम करने वाले लोग हैं या जो निर्माण करते हैं, मान लो बढ़ई है, कोई मिस्त्री है, उनके बारे में हम थोड़ी सम्मान की भावना बच्चों की नज़रों में उत्पन्न कर सकें, श्रम सम्मान का जो भाव है वो हम उत्पन्न कर सकें, इसलिए चीज़ें जो हम बनाते हैं उसकी चर्चा की गई है। तो टोटल विषय होगा एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः उप विषय में बांटा गया है पूरा ईवीएस का टॉपिक। हर हर उप विषय को हर क्लास में छुआ गया है। अच्छा, थोड़ा सा समझ लेते हैं कैसे छुआ गया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं, इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि धीरे धीरे स्वयं से शुरू हो, मतलब स्वयं मतलब क्या होता है, अपना, मतलब बालक अपना अपनी बात करने से शुरू करे, अपनी बात करने से शुरू कर सक करे और उसके बाद बाहर की तरफ बढ़ता रहे। मतलब पहले अपनी बात करे, फिर समुदाय की बात करे, फिर देश की बात करे, फिर दुनिया की बात करे। मतलब सिलेबस इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि फिफ्थ क्लास में आते आते आप बच्चे को अंतरिक्ष तक पहुंचा देंगे, ताकि वो एक दुनिया को समन्वित रूप से देख सके। सुनीता जी का है शायद इसमें एक अंतरिक्ष यात्री का पार्ट है, इसमें दुनिया अंतरिक्ष अंतरिक्ष के बारे में थोड़ी सी जानकारी दी गई है। तो मतलब कोशिश क्या की गई है, आप कोशिश समझने की कोशिश करो कि मतलब ईवीएस पढ़ाने का उद्देश्य क्या है, ईवीएस में हम क्या पढ़ाना चाह रहे हैं। हम बात करना चाह रहे हैं कि वो अपने स्वयं से शुरू करे, अपने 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 आप को जाने, अपने समुदाय को जाने, अपने पहले अपने आप को जाने, फिर परिवार को जाने, फिर समाज को जाने, फिर देश को जाने, फिर दुनिया को जाने। मतलब कैसे धीरे धीरे कोशिश की गई है कि उसकी थिंकिंग ब्रॉड होती रहे, ब्रॉड होती रहे, ब्रॉड होती रहे। तो ये इस तरीके से थीम डिवाइड करने की कोशिश की गई है, इस तरीके से सिलेबस डिवाइड करने की कोशिश की गई है। छह उप विषय में सिलेबस डिवाइड किया गया है, परिवार और दोस्त से शुरू करके भोजन, आवास, पानी, यात्रा और चीज़ों को हम कैसे बनाते हैं, इस बारे में चर्चा की गई है। सवाल इस तरीके रखे गए हैं कि वो खुले अंत वाले प्रश्न होने चाहिए, मतलब बच्चे को सोचने समझने का, इंटरेक्शन का मौका दें अपने माता पिता से, अपने दादा दादी से। पहले बात कर लेते हैं इन्होंने इस थीम्स को कैसे बांटा है या कैसे डिवाइडेशन किया है। तीन चार पाँच में हमने थीम समझ गए कि थीम कैसे डिवाइड की गई है, मतलब विषय को मिला के थीम बनाई गई है। उसके बाद अब बात कर लेते हैं कि इन्होंने थीम्स को कैसे डिवाइड किया है क्लासेस में, मतलब तीन चार पाँच में क्या पढ़ाना है, कैसे डिवाइड किया है, तो इस बात कर लेते हैं। तो इन्होंने जैसे खाना है, भोजन है, उसे डिवाइड किया है इन्होंने तीन में। तो सबसे पहले आप कैसे कहेंगे, कक्षा तीन के बालक से आप शुरुआत कैसे करेंगे कि बेटा आपने क्या खाया, आप उससे धीरे धीरे शुरुआत करेंगे, बेटा आपके घर क्या बना था, आप आज टिफिन में क्या लाए हो, आपकी दोस्त आज टिफिन में क्या लाई है, अच्छा आप क्या खाते हो, आपके परिवार में जनरली क्या बनता है, ठीक है। और फिर हम धीरे धीरे चर्चा करेंगे कि पशु क्या खाते हैं, आप क्या खाते हैं, इस बारे में चर्चा करेंगे। तो हमने खाने का उसे एक हल्का सा ओवरव्यू दे दिया। कक्षा तीन में बस इतना ही करना है हमें। कक्षा चार में क्या करना है, उसके बाद हम बात करते हैं, हमने खाने की बात की थी कक्षा तीन में, कक्षा चार में बात करते हैं खाना कैसे बनता है। हाँ भैया, खाना बनता कैसे है, खाना कहाँ उपजता है, खाना पहुँचता कैसे है हमारे तक, और पौधे क्या खाते हैं।
अगर हम ये चीज़ें खाते हैं तो पौधे क्या खाते हैं, या पौधे का कौन सा भाग हम खाते हैं, और खाना उगाया कैसे जाता है, कौन लोग होते हैं जो खाना उगाते हैं, ठीक है। यात्रा का मतलब, यात्रा का मतलब क्या है कि खाना हमारे पास तक कैसे पहुंचता है, कैसे पहुंचता है खाना, कि बना तो खेत में, पर हमारे मतलब हमने जब खरीद के लाए हम खाना तो दूसरा था, जो खेत में बना वो खेत में उगा वो दूसरा था, तो वहां तक आते थे प्रोसेस कैसे हुआ, तो इस बारे में चर्चा करेंगे। ये कक्षा चार में करेंगे, ठीक है। कक्षा पाँच में चर्चा करेंगे हम और भी बड़े रूप में पर्यावरण की समझ के साथ चर्चा करेंगे जागरूकता की। इसमें बात करते हैं कि किसानों के साथ क्या समस्या आती है। हमने जोड़ा इसे खाने में, ये थीम क्या है, खाना, भोजन, भोजन थीम है, उसमें कि किसानों के साथ क्या समस्या आती है, जो ये फसल उगाते हैं, हमारे लिए खाने की व्यवस्था करते हैं, इनके साथ क्यों समस्या आती है, क्यों लोग आत्महत्या कर रहे हैं, ठीक है। भोजन बर्बाद होता जा रहा है, आप देखते होंगे बड़ी बड़ी शादियों में भोजन बर्बाद होता जाता है, मतलब कई बार तो लोग, कहीं तो लोग भूखे मर रहे हैं, कहीं भोजन बर्बाद हो रहा है। और मानव पाचन की बात करते हैं, फिर हम बायोलॉजी में आ जाते हैं, हल्का सा समझते हैं कि मानव भोजन जो खाता है उसका क्या होता है, पेट में जाता है फिर क्या होता है, तो धीरे धीरे उसकी चर्चा करते हैं, मानव पाचन की चर्चा करते हैं, साथ ही साथ ऐसे पौधों की चर्चा करते हैं इंटरेस्ट बनाने के लिए जो परभक्षी पौधे होते हैं, या इन पौधों का भोजन क्या होता है, वो परभक्षी भोजन पौधे किस प्रकार के होते हैं, तो ये भी हल्की सी चर्चा की गई है। तो इसमें लिया क्या गया है ईवीएस में, ईवीएस में सारे विषय पढ़ाने की कोशिश की गई है, इस इन उद्देश्यों के साथ पढ़ाने की कोशिश की गई है, और साथ ही साथ चर्चा की गई है कि भोजन के प्रति, जैसे भोजन है या आवास है या पानी है, यात्रा है या चीज़ें जो हम बनाते हैं, इसमें जो लोग हैं उनके प्रति जागरूकता उत्पन्न हो जाए, श्रम की जो भावना है, श्रम कहना चाहिए श्रम सम्मान की जो भावना है वो उत्पन्न हो जाए, तो इन सब चीज़ों के ये उद्देश्य हो गए। बात ये बात हो गई ईवीएस के शिक्षण उद्देश्यों की, ये बात हो गई थीम्स की, या थीम्स को कैसे पढ़ाना है, किस तरीके से थीम्स डिवाइड की गई हैं। बाकी जो इसकी विधियां हैं, पर्यावरण शिक्षण की जो विधियां हैं कि पर्यावरण शिक्षण पढ़ाना कैसे है, उसकी हम चर्चा करेंगे बाद में। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, कमेंट करके बता देना अच्छी लगी हो तो, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को ताकि आपकी अगली वीडियो मिस ना हो। ठीक है, धन्यवाद।